ठीक है जी, इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं अब इस पार्ट के अंदर कि एक साइंटिस्ट कितना बड़ा है, कितना मशहूर है, कितनी आ, उसके उसकी पावर है अपने फील्ड के अंदर, या आप कह लें कि उसकी बात को कितना सराहा जाता है, उसको कैसे हम मेजर करेंगे। ठीक है, जैसे अगर मैं मेजर करना चाहूँ हाइट, अगर किसी की हाइट सिक्स फीट है तो I can say कि ये थोड़ा सा लंबा इंसान है। ठीक है, किसी की हाइट फाइव फीट है तो I can say it's an average height, four से कम है तो I can say ये थोड़ी सी लेस हाइटेड लोग हैं। So we can classify people. और इसी तरीके से अगर मैं कहूँ कि किसी का वेट फिफ्टी टू सिक्सटी है और बी एम आई इंडेक्स के मुताबिक ठीक है, so those people are fit. कुछ थोड़े से ओवर वेट होते हैं, कुछ अंडर वेट होते हैं। We can classify them based on some medical parameters. इसी तरीके से तरीके से Science के अंदर भी हम चेक कर सकते हैं कि कितने लोगों का कैसा नाम है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने अभी आपको अपनी गूगल स्कॉलर की प्रोफाइल बताई थी, there are few metrics जिसकी बेस पे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन कितना मशहूर है। ये बताना इस वजह से जरूरी है ताकि आपको पता हो कि रिसर्च के फील्ड में चल क्या रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेजर करने के लिए ना science scientific capability of somebody, there are many things. पहली चीज तो नंबर ऑफ पब्लिकेशंस देख लो, कितने नंबर ऑफ पब्लिकेशन है उसके। ठीक है, जो लोग चाइना से पीएचडी कर रहे हैं they are good in this thing, उनको पता है कि पीएचडी के दौरान ही उनकी तकरीबन माशाल्लाह दस से पंद्रह पीएचडी की पब्लिकेशंस होती हैं, ग्रुप की वजह से और कुछ उनके अपने जो लिंक्स होते हैं लैब्स के आपस में कोलैबोरेशन की वजह से। अदरवाइज यूरोप के अंदर एक दो पब्लिकेशंस होती हैं पीएचडी के अंदर and those are enough. USA के अंदर भी तीन चार हो जाती हैं, those are enough. The second one is impact factor of journals, यानी कि जिस जर्नल में पब्लिश की हुई है आपकी पब्लिकेशन गई है, जर्नल होता है काइंड ऑफ एक आप कह लें कि एक ग्रुप ऑफ पब्लिकेशंस जो बाकायदा मेंटेन किया जाता है पब्लिशर की तरफ से। ठीक है, तो जर्नल्स के अंदर आपकी जो पब्लिकेशन गई है उनका Impact Factor होता है, यानी कि उस जर्नल के साथ एक नंबर अटैच होता है। ठीक है, उसका Impact Factor जो वो मैटर करता है। अगर मेरी दस पब्लिकेशन है और डिफरेंट जर्नल्स के अंदर है, हर जर्नल का Impact Factor प्लस करके मेरा impact factor at the end बनता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने दस पब्लिकेशनें की हैं, दस की दस पांच Impact Factor वाले जर्नल के अंदर है, तो मेरा Impact Factor कितना होगा, पचास। ठीक है, तो Impact Factor एक, एक Researcher का भी होता है और इसी तरीके से जर्नल्स का भी होता है, उसकी वजह से वो काउंट होता है। फिर होता है Researcher रिसर्च लाइकेबिलिटी, कि दुनिया में रिसर्च को कितना सराहा गया है, कितना शेयर किया गया है। फॉर एग्जाम्पल आप एक रिसर्च पब्लिश करते हैं, वो न्यूज आर्टिकल में आ जाती है और लोग उस न्यूज को शेयर करने लग जाते हैं। ठीक है, सो उसको बोलते हैं रिसर्च लाइकेबिलिटी। आपकी साइटेशन कोई नहीं है, जर्नल भी माड़ा सा ही है, लेकिन at the end your research is going to be in different hands, यानी कि ट्विटर पे आपको उस रिसर्च को ट्वीट इतना किया गया। गूगल का ऐसे होता है, गूगल वाले जो भी पब्लिकेशन करते हैं ना, उसको किसी आम जर्नल में भी करें तो 2015 में जैसे उनका न्यूरल नेटवर्क की एक रिसर्च आई थी, मतलब एआई की, तो उन्होंने पब्लिश की, उसके बाद लोगों ने शेयर इतनी की, उसको यूज इतना किया, उसकी लाइकेबिलिटी बढ़ती गई। वो फिर पेपर या जर्नल मैटर नहीं करता, रिसर्च मैटर करती है। देन हमारे पास साइटेशंस हैं। अगर मैंने कोई पेपर लिखा है, ठीक है, और फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मुदस्सर भाई हैं, उनका भी पेपर है, उन्होंने वो पेपर लिखा है, जो उनका पेपर है उसके अंदर वो कह रहे हैं कि अमार ने ये बात कही है, तो वो मुझे साइट कर रहे हैं, ठीक है, तो वो साइटेशंस जो हैं वो भी काउंट होती हैं कि एक पेपर कितने पेपर्स में साइट किया गया है, यानी कि कितने पेपर्स के अंदर उस पेपर की बात हुई है या रेफरेंस दिया गया है। मतलब मैंने एक फाइंडिंग ली जी पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की कीमतें जो हैं तीस तारीख तक ज्यादा नहीं होनी, कम नहीं होनी, तो ये मेरी फाइंडिंग है रिसर्च की बेस पे। तो अगर कोई और बंदा लिखेगा वो कहेगा अम्मार ने ये बात की है कि तीस तारीख तक पेट्रोल की कीमतें कम नहीं होनी based on this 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 parameters, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं साइटेशन। देन सोशल इम्पैक्ट कितना है, यानी कि आपकी रिसर्च ने दुनिया में कितनी बड़ी चेंज लेके आई है। मिसाल के तौर पे अगर एक रिसर्च स्टार्ट में हुई, बाय द वे किसी को पता है कि सबसे पहला जो जहाज है या उड़ने की कोशिश या उस थ्योरी को समझने के लिए किस इंसान ने ट्राई की थी, किस Researcher ने जहाज जिन्हें हम मतलब एयरप्लेन दुनिया को उड़ाने की कोशिश सबसे पहले किसने की थी? अब आप कहेंगे रॉबर्ट ब्रदर्स, नहीं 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 नहीं, इब्ने, मैं आपको हिंट दे देता हूं, एक मुस्लिम साइंटिस्ट थे जिन्होंने अपने बाजों के साथ पर लगा के उड़ने की कोशिश की थी, इब्ने फरनास, अब्बास इब्ने फरनास, ठीक है। तो उन्होंने स्टार्ट किया, लेकिन दुनिया को नहीं पता, काफी दुनिया को, और वो कहते हैं रॉबर्ट ब्रदर्स ने पहला जहाज जो है उसे बनाया और उनकी वीडियोस उन्होंने वायरल की हुई हैं, अगर आप गौर करें यूट्यूब के ऊपर, and you will know very less about this, ठीक है। तो सोशल इम्पैक्ट बड़ा मैटर करता है। आज आधी से ज्यादा दुनिया अगर ग्लोबल हुई है तो वो सिर्फ एयरप्लेन की वजह से हुई है। दुनिया दूसरे खित्तों में गई, दूसरी जगहों पे गई, वहां पे जाके उन्होंने अपनी बस्तियां बसाई, फिर कल्चरल एक्सचेंज हुआ, lot of things are going on. फिर सबसे बड़ी चीज नोबेल प्राइज। जिस Researcher के पास नोबेल प्राइज है वो Researcher की बात दुनिया मानती है। क्यों? नोबेल प्राइज मिलता ही तब है जब आपने बहुत ही क्लास की रिसर्च की हो। पिछली दफा एक नोबेल प्राइज मिला एक बंदे को जिसने बहुत पुरानी हड्डियों में से डीएनए एक्सट्रैक्ट करने का मेथड निकाला। जर्मनी का बंदा है।
आप यकीन माने ये एक नोबेल प्राइज ने पिछली सारी चीजों पे ना पानी फेर दिया। कितना Impact Factor है, कितने पेपर्स है ना, फिर नहीं मैटर करता। नोबेल प्राइज मिल गया, दैट्स मोर देन इनफ, ठीक है। तो ये एक नोबेल प्राइज एक भारी भरकम चीज है जो अगर आपको मिल जाए तो आप Researcher, एक माने हुए रिसर्चर्स बन जाते हैं, राइट। फिर आपके पास फंडिंग कितनी अवेलेबल है to get a research project, वो भी डिपेंड करता है इन सारी चीजों पे। अगर एक प्रोजेक्ट, एक, एक प्रोफेसर के पास ज्यादा प्रोजेक्ट्स हैं, ज्यादा फंड्स अवेलेबल हैं, इसका मतलब उसका नाम चलता है फील्ड के अंदर, ठीक है। सो दैट्स अनदर मैट्रिक कि कितने प्रोजेक्ट्स उसके पास हैं। फिर आपके पास जर्नल की कैटेगरीज आ जाती हैं, Q one, Q two, Q three, Q four, ये वो कैटेगरीज हैं जब आप पब्लिश करना स्टार्ट करते हैं, that time you should know. पहला काम है सिर्फ पब्लिश करना, कोई भी जर्नल मिलता है करो पब्लिश। सेकंड है अच्छी क्वालिटी की रिसर्च है तो अच्छी क्वालिटी का रिसर्च पब्लिश करो। और ये बताता कौन है आपको? आपके सुपरवाइजर्स, आपके मेंटोर्स, आपके कोलीग्स, ये बताते हैं कि आपके फील्ड का जर्नल अच्छा कौन सा है। अदरवाइज आपको मैं कुछ टिप्स दूंगा आज, आप अच्छा जर्नल फाइंड आउट कर सकते हैं using your own abstract and title, ठीक है। तो जर्नल फाइंडर्स के टूल्स मौजूद हैं and that will give you an idea. कहाँ पे ये मेजर्स फाइंड आउट करते हैं हम? पहली चीज जर्नल की वेबसाइट के ऊपर, जो जर्नल्स के अंदर पेपर पब्लिश है वहां पे Impact Factor और बाकी इंफॉर्मेशन दी होती है। दूसरी चीज रिसर्चर्स की वेबसाइट, यानी कि जितने भी ग्रुप, फॉर एग्जांपल यूएसए के अंदर एक ट्रेंड है कि आपकी अपनी लैब है ना कोई एक प्रोफेसर की, तो वो उसकी अपनी लैब की एक वेबसाइट होती है। उस वेबसाइट पे जाके आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसकी मैट इतने कितने पेपर, पेपर पब्लिश किए हैं, आया कि ये नोबेल प्राइज विनर है या नहीं। और बाय the way अगर किसी यूनिवर्सिटी का या किसी कंट्री का भी कोई नोबेल प्राइज निकला है ना, तो सबसे पहले मेन पेज पे उनकी तस्वीर लगी होती है कि यार ये हमारे नोबेल प्राइज विनर है। दैट वन यूनिवर्सिटी वेबसाइट से। फिर टॉप साइटेड Researcher प्रोग्राम्स, यानी कि क्लैरेटिव, क्लैरिवेट एनालिटिक्स, ठीक है, इसके ऊपर आप चेक कर सकते हैं टॉप साइटेड Researcher कितने हैं। अगर आपको याद हो, अक्सर औकात एक साल का टाइम ऐसा आता है जब अक्सर रिसर्चर्स ने लगाया होता है अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो साइटेशन है, मैं टॉप साइटेड Researcher गिना गया हूं ऑन क्लैरिवेट एनालिटिक्स, होता है ना। और इस तरीके से हाईली साइटेड Researcher की लिस्ट आती है और पाकिस्तान के जी सौ साइंटिस्ट इसमें शामिल हैं, पाकिस्तान के चार साइंटिस्ट शामिल हैं। वो क्या होता है, वो top cited researcher in specific field उनको काउंट करके बताते हैं कि ये बंदा है, इस बंदे को इस साल में सबसे ज्यादा साइटेशंस मिली हैं। साइटेशन वही कि इस बंदे या बंदी के काम को लोगों ने साइट किया। देन रिसर्च स्कॉलर है, गूगल स्कॉलर है, और सिड है, ये और चिड नहीं है, सॉरी फॉर दैट, ये और सिड है। इसके ऊपर आप इसको ची बोलते हैं बाय द वे, लेकिन आप इसके ऊपर भी अपनी एक प्रोफाइल बना सकते हैं। जब आप पेपर पब्लिश करते हैं तो जर्नल वाले आपकी आईडी के साथ उसको लिंक करते हैं, you can't link it by yourself, right जी। तो ये कुछ चीजें हैं किस तरीके से आप Measure करते हैं अपना मैट्रिक्स।
अब इन सारी चीजों में जो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है ना, वो है कीवर्ड्स। कीवर्ड्स जो होते हैं, यानी कि आपके फील्ड के कीवर्ड्स मैटर करते हैं और उसकी बेस पे आप फाइंड आउट करते हैं कि ये तो हो गए मैटर। अब मैंने कैसे फाइंड आउट करना है मेरे फील्ड का पावा कौन है, जैसे लाहौर दा पावा अख्तर लावा है, समझ रहे हैं बात को कि मेरे फील्ड का पावा कौन है, ठीक है, और उसकी प्रोफाइल बोलती है, समझ रहे हैं बात को। किसी को नहीं पता लाहौर दा पावा अख्तर लावा क्या है तो टिकटॉक के ट्रेंड्स देखा करें, आपको समझ आ जाएगी। तो कीवर्ड्स बताते हैं कि कौन किस फील्ड का कितना पावा है। एक मैं मिसाल देता हूँ, मेरे फील्ड के अंदर, मतलब एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी के अंदर, बर्नार्ड आर क्लिक, ये वाहिद बंदे हैं जो जिनकी साइटेशन बहुत हैवी है, इकसठ हजार समथिंग साइटेशन है, ठीक है। एच इंडेक्स इनका 107 है और आई टेन इंडेक्स इनका 290 है। एच इंडेक्स और आई टेन इंडेक्स क्या होता है, we will see that as well. मैं आपको ये बात समझा के फिर आगे चलूंगा। आप क्या करते हैं, डिफरेंट सर्च इंजन पे जाके, डिफरेंट सर्च इंजन पे जाके अपने फील्ड के कीवर्ड्स लिखते हैं। जैसे मेरा फील्ड है माइक्रोब्स, जो मतलब पीएचडी का एक, एक टॉपिक था इसमें, बैक्टीरिया हो गया, ठीक है, एंडोफाइट हो गए, प्लांट्स एंड स्ट्रेस, ये पांच कीवर्ड्स मैं डालता हूं तो इनका नाम आ जाता है सामने। कैसे आता है? हाईली साइटेड Researcher के अंदर, ठीक है। अब हमने ये करना है, गूगल स्कॉलर पे जाके कीवर्ड्स अपने हमने फाइंड आउट करने हैं, पहला काम। फिर गूगल स्कॉलर पे जाके हमने सर्च करना है कि हमारे फील्ड का पावा कौन है, ठीक है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो एच इंडेक्स होता है वो रिफ्लेक्ट करता है the number of publication and the number of citation per publication. For example, अगर आपका एच इंडेक्स 20 है, इसका मतलब है आपके 20 पेपर जो हैं एटलीस्ट 20 दफा साइटेड हुए हैं कहीं पे, ठीक है, 20 पेपर 20 दफा साइटेड हुए हैं। जिसका 7 एच इंडेक्स हो, इसका मतलब है 7 पेपर 7 दफा साइटेड हुए हैं। मैं एक मिसाल दे रहा हूं, ठीक है। अब एक और बात करते हैं, एक होता है आई टेन इंडेक्स, जो यहां पे भी आपने देखा आई टेन इंडेक्स 290, इसका मतलब है इनके टोटल पब्लिकेशंस में से 290 जो पेपर हैं वो एटलीस्ट 10 दफा साइटेड हैं, मतलब 10 लोगों ने कम से कम उस, उन पेपर्स को अपने पेपर्स में साइट की है। साइट का मतलब उनका रेफरेंस दिया, ठीक है। तो ये भी बड़ा मैटर करता है। अक्सर प्रोजेक्ट्स के अंदर वो कहते हैं एच इंडेक्स क्या है जी आपका, आपका, अ, आई टेन इंडेक्स क्या है। बाय द वे, आप में से बताना चाहेगा कोई कि आपका एच इंडेक्स और आई इंडेक्स, आई टेन इंडेक्स क्या है अपनी गूगल स्कॉलर की प्रोफाइल के ऊपर, या वैसे आपको अगर याद हो। और ये गूगल बाय द वे खुद ब खुद कैलकुलेट कर देता है जी। चैट के अंदर आप बताना चाहेंगे, that would be great to know कि मेरे पास कैसे लोग इस वक्त बैठे हुए हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आपका है ही नहीं है तो आपने लिखना नहीं हो, वो भी एक वैल्यू होती है जिसको हम जीरो बोलते हैं, ठीक है। सो डोंट वरी, सभी जीरो से स्टार्ट करते हैं, कोई बंदा मैट्रिक्स से ऊपर मतलब अपना एच इंडेक्स लेके नहीं आता।
ये ना मैं बार बार क्वेश्चन इस वजह से पूछता हूँ ताकि अंदाज़ा लग सके कि आप तवज्जो दे रहे हैं कि नहीं दे रहे, और जो लोग आंसर नहीं कर रहे होते आई नो कि वो तवज्जो नहीं दे रहे, तो फिर जब वो क्वेश्चन करेंगे फिर मैं आंसर नहीं करूंगा। So it's you know it comes both ways. Right जी, ठीक है जी। अब आपने क्या करना है, फाइंड करना है top rated scientist in your subject category. कैसे फाइंड करने हैं, आपने गूगल स्कॉलर में जाना है। गूगल स्कॉलर में जाके आप वहां पे टाइप कर सकते हैं अपने फील्ड के कीवर्ड्स, ठीक है, और वहां से आप ऑथर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। सेकंड चीज आप ये कर सकते हैं, आप ये जो हाईली साइटेड Researcher का डेटाबेस है, ठीक है, क्लैरिवेट का, आप वहां पे जा सकते हैं। तीसरा आप ऑर्सिड पे जा सकते हैं, फिर रिसर्च गेट पे भी जा सकते हैं। So you have to find top rated scientist, I would say. जैसे फाइवर के ऊपर होता है ना टॉप रेटेड, जो सिंगल लेवल होता है फिर डबल हो जाता है, इसी तरीके से साइंटिस्ट की दुनिया के अंदर भी ये चीज चलती है। जाहिर बात है, आपको पता है मैट्रिक्स हर जगह के ऊपर है, तो आपने फाइंड करने हैं टॉप रेटेड साइंटिस्ट, ठीक है। And that's the assignment for now. अब हम इस पे लगाएंगे दस मिनट, और बल्कि हाँ दस मिनट हम लगाते हैं इस पे। आप दस मिनट में खुद से सर्च करेंगे, अगर आपको मिलते हैं that's great, otherwise we will see it together. और इन दस मिनट्स के अंदर अगर किसी का नमाज का टाइम हुआ they can say that prayer as well, क्योंकि पाँच मिनट लगने हैं आपको सर्च करने में। पाँच मिनट मैंने इस वजह से दिए, कुछ लोग हम में से स्लो होते हैं, कुछ लोग तेज़ होते हैं, और वो जो तेज़ लोग होते हैं अक्सर उनके बारे में कहा भी जाता है ना ये बड़ा तेज़ है, तो ये वही तेज़ होते हैं, ठीक है। Let's take a break of five minutes and five minutes for the task. आप पे डिपेंड करता है आपने अभी ब्रेक लेनी है पाँच मिनट की या काम करने के बाद लेनी है। उसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर की तरफ मूव करते हैं।